हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया हैं, मस्त हैं, स्वस्थ हैं, पॉजिटिव हैं, अच्छी चीज़ों को अट्रैक्ट कर रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं, अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे हैं, अपने से ढेर सारा प्यार कर रहे हैं। तो गाइस आप सभी का वेलकम है Lovers Tarot Guidance में। तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, मैं आज आप लोगों के लिए candle wax reading लेके आई हूँ और आज की रीडिंग का टॉपिक है आपकी crush आपको लेकर कैसा महसूस कर रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं वो, देर रात उनकी सच्ची भावनाएं क्या हैं आपके लिए, हम ये देखने वाले हैं। ठीक है, कैसा महसूस करते हैं, क्या सोचते हैं, क्या वो आपको कभी प्रपोजल देंगे, क्या कुछ चल रहा है उनके दिल दिमाग में आपके लिए, हम ये देखने जा रहे हैं। तो गाइस अगर आप पहली बार चैनल पे आए हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि जब कभी मैं crush पर रीडिंग डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और लाइक कमेंट शेयर भी जरूर कीजिएगा रीडिंग को, ठीक है, उनके साथ जिन्हें भी इस रीडिंग की नीड है, शेयर करना ना भूलिएगा। तो मैंने यहाँ पर फ्लेम जला ली है, कैंडल जला ली है। आपको फेस विजुलाइज करना अपने crush के ऊपर, नाम ले सकते हैं उनका, दोहरा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कैसा महसूस कर रहे हैं वो, क्या सोच रहे हैं वो। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसा महसूस कर रहे हैं वो आपके लिए, क्या सोच रहे हैं। मुझे ऐसा दिख रहा है ना, ये आपसे डिस्टेंस बना रहे हैं, ठीक है, यानी कि आपको इग्नोर करना, आपसे डिस्टेंस क्रिएट करना, ऐसा कुछ दिख रहा है। क्योंकि कहीं ना कहीं इनको अगर आपने हिंट दिया है या इनको ना फील हो रहा है कि आप इनको लाइक करते हो, पसंद करते हो, तो एक डिस्टेंस बनाने वाली एनर्जी मुझे दिख रही है। क्योंकि हर जो ड्रॉप है ना वो दूर दूर जा रही है, हर वैक्स दूर दूर गिर रही है। तो मुझे ऐसा दिख रहा है कि यस, डिस्टेंस क्रिएट कर रहे हैं ये आपसे। देखो इनके दिल में भी फीलिंग्स मुझे दिख रही है आपके लिए, जितनी आपके दिल में इनके लिए फीलिंग्स है, कहीं ना कहीं इनके दिल में भी फीलिंग्स हैं। पर मुझे ऐसा दिख रहा है यहाँ पर ये इनकी लाइफ में और चीजों को ये प्रायोरिटी ज्यादा देते हैं, ठीक है, और चीजें आपसे ऊपर और चीजें इनकी लाइफ में, जैसे हो सकता है करियर है या करियर फोकस्ड है या इतना सेटल नहीं है, अभी इन चीजों में पढ़ना नहीं चाहते हैं, या फिर कुछ ना कुछ यहाँ पर प्रॉब्लम्स है जिस वजह से ये इग्नोर कर रहे हैं आपको टोटली, ठीक है, नहीं रिलेशनशिप में नहीं चाहते, और ये नहीं चाहते कि आप, इनको ऐसा लगता है कि आप इनको प्रपोज कर दोगे या कर दोगे, ठीक है, तो ये नहीं चाहते कि आप इनको प्रपोजल भी दो, आप इनको शेयर करो, क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी जो हिंट है, आपका जो, जिस तरीके से आप इनको ट्रीट करते हो या जिस तरीके से आप बात करते हो या जो भी है, ये ना इनको कहीं ना कहीं लगता है कि कि ये मुझे पसंद करता है या करती है, ठीक है, तो वो डिस्टेंस ही मेंटेन कर रहे हैं आपसे, ठीक है। आपने नोटिस किया होगा कि कुछ टाइम से ही ये डिस्टेंस इनने क्रिएट किया है, वरना पहले ये इतना ज्यादा मतलब ऐसा डिस्टेंस क्रिएट नहीं किया था। बस इसका रीजन मुझे यहाँ पर वही दिख रहा है कि ये नहीं चाहते या नहीं चाहती कि आप इनको अपने दिल की बात कह दो, प्रपोजल दे दो, ठीक है, क्योंकि ये कनेक्शन में, ये रिलेशनशिप में नहीं आना चाहते हैं, क्योंकि इनकी लाइफ में बहुत चीजें अभी प्रायोरिटी में है, करियर बनाना चाहते हैं या फिर कुछ ना कुछ है यहाँ पर ऑब्स्टिकल्स, या फिर ऐसा भी दिख रहा है ना कुछ लोगों के लिए, या तो ऑलरेडी ये मैरिड हैं या फिर कहीं इनका रोका वगैरह है, शादी वगैरह फिक्स हो गई है, या फिर ऐसा है कि इनकी लाइफ में ऑलरेडी कोई है, या फिर कंफ्यूज्ड हैं ये, ठीक है। कुछ चीजें हैं जो इनको रोकती हैं आपकी तरफ आने से, क्योंकि मुझे ऐसा दिख रहा है यहाँ पर एक ऑब्स्टिकल्स है। हो सकता है कि आप दोनों के बीच में यहाँ पर इतना डिफरेंसेस है, caste, culture, city, religion, state, तो उन चीजों का डिफरेंस तो है, जिस वजह से भी ये थोड़ा इनको ऐसा लगता है कि आगे कुछ फ्यूचर नहीं है इस कनेक्शन का, या फिर कुछ नहीं हो सकता, ऐसा कुछ थॉट्स इनके मन में आते हैं जिस वजह से ये अपने को ये स्टेप बैक कर लेते हैं या कर लेती हैं, ठीक है। तो मुझे किसी किसी के लिए यहाँ पर ये भी दिख रहा है ना, ये, ये नहीं कनेक्शन में आना चाहते, ये थोड़ा सा प्लेफुल वाली एनर्जी दिख रही है, ये थोड़ा थोड़ा ऐसा है ना, मनचले नहीं होते जैसे आ, नहीं कनेक्शन में नहीं आया ना, हो सकता है ये आपसे बात भी कर लेते हो, फ्लर्ट भी कर लेते हो, पर आप एकदम से सीरियस हो जाते हो, पर इनके अंदर ना वो सीरियसनेस नहीं दिख रही है बस। और इनको कहीं ना कहीं लगता है कि आप इनको पसंद करते हो और इस हद तक कि आप इनको प्रपोज कर सकते हो। तो कुछ लोगों के लिए मुझे ये एनर्जी भी दिख रही है कि ये आपको इसीलिए थोड़ा थोड़ा बीच बीच में इग्नोर करते रहते हैं, फिर आपकी तरफ आ जाते हैं। देखो इनको अच्छा लगता है आपसे फ्लर्ट करना या फिर आपसे बात करना, ये चीजें भी दिख रही है, पर नहीं, पर कनेक्शन में इतना सीरियसनेस या कनेक्शन में आना, वो चीजें तो नहीं दिख रही है इनकी तरफ से, ठीक है। अभी उतना सीरियसनेस नहीं है आपकी तरफ से, मुझे सीरियसनेस ज्यादा दिख रही है। आप ना हर समय ये आपके दिलो दिमाग में चलते रहते हैं, आप काफी सोचते हो, हो सकता है कि आप भी उतने सीरियस हो या नहीं हो, बट फिर भी इनसे तो ज्यादा ही मुझे आप सोचते हुए कनेक्शन को लेकर इनके लिए मुझे दिख रहा है, आप ज्यादा सोचते हो, ठीक है। एट द सेम टाइम ये उतने सीरियस मुझे यहाँ पर नहीं दिख रहे हैं, ठीक है। पर ऐसा नहीं बोलूंगी कि फीलिंग्स नहीं है इनके दिल में, इनको अच्छा लगता है आपसे बात करना या आपको देखना, क्योंकि एक अट्रैक्शन यहाँ पर फॉर श्योर है। ये इजीली ना हर किसी से इमोशनली कनेक्ट नहीं हो पाते हैं, इनका एक ड्रॉबैक बोल लो, या फिर ये इजीली किसी को एक्सप्रेस नहीं कर पाते अपनी फीलिंग्स को या नहीं जता पाते हैं।
I don't know क्यों, पर हाँ नहीं जता पाते हैं। इनको ना सिंगल रहना या फिर ऐसा दिख रहा है कि सिंगल ही बेटर है भाई, ऐसा दिख रहा है अगर आपके crush सिंगल है। और मुझे कुछ लोगों के लिए ऐसा दिख रहा है कि इनको ऐसा लगता है कि कुछ हो नहीं सकता हमारा, मैं तो ऑलरेडी मैरिड हूँ या फिर मेरा तो ऑलरेडी रोका हो चुका है, क्या होगा, कुछ नहीं हो सकता, कुछ नहीं है ऐसा भी, या फिर शादी फिक्स हो गई है जैसे मैंने बोला, तो इनको ऐसा लगता है कि कुछ भी नहीं हो सकता, तो फिर क्या ही फायदा है सोचने का। पर फिर भी इतना दिमाग में चीजें प्रैक्टिकल बहुत ज्यादा है, पर जो अंदर से एक, एक अटैचमेंट है ना आपके लिए, मतलब अटैचमेंट नहीं, एक जो मैग्नेटिक पुल सा फील करते हैं, पता नहीं क्यों इनको ऐसा लगता है कि मैं उसकी तरफ खींचा चला जाता हूँ या खींची चली जाती हूँ, I don't know, मैं नहीं जाना चाहता। काफी प्रैक्टिकल है जैसे मैंने बोला, दिमाग से सोचने वालों में से हैं, पर फिर भी एक जो feelings हैं, एक जो आपका आपकी तरफ इनका अट्रैक्शन है वो बढ़ता चला जाता है, उस वहां पर ये बहुत ज्यादा सोचते हैं, ठीक है, उस उन चीजों को लेकर। इनका मुझे अल्फाबेट बी दिख रहा है यहाँ पर, ए दिख रहा है, वी दिख रहा है, सी दिख रहा है, एल दिख रहा है, एम दिख रहा है, डी दिख रहा है। आपका हो सकते हैं ये इनिशियल्स, अल्फाबेट्स या फिर इनके हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पर डक दिख रही है, ऐसा दिख रहा है ना कि देखो ये काफी हैंडसम हो सकते हैं या फिर काफी ब्यूटीफुल हैं, ठीक है, और उस चीज का इनको थोड़ा सा प्राउड भी है कि यार हाँ मैं हूं, <laughs> ऐसा भी दिख रहा है थोड़ा, क्योंकि मुझे यहाँ पर डक बनी हुई दिख रही है, ओके। और ऐसा दिख रहा है डक के आसपास फ्लावर ही फ्लावर है, तो मुझे ऐसा दिखता है कि इनके ना आसपास काफी लोग ऐसे हैं जो इन पे crush रखते हैं, ऐसा दिख रहा है। काफी ज्यादा ऑप्शंस हैं इनको, या फिर काफी लोगों से ये बात करते हैं। इनके फ्रेंड सर्कल, अपोजिट जेंडर में फ्रेंड सर्कल बहुत हो सकते हैं, जैसे कि अगर ये फीमेल हैं तो इनके मेल फ्रेंड्स बहुत होंगे, या मेल हैं तो फीमेल्स बहुत होंगे। काफी अटेंशन देने वाले हैं लोग इनको, क्योंकि उतने स्मार्ट या फिर ब्यूटीफुल हैंडसम मुझे दिख रहे हैं, ठीक है। बहुत लोगों के होने के बाद भी काफी लोग इनसे फ्लर्ट भी करते होंगे, या फिर इनकी एक ऐसी एनर्जी है कि सबके साथ बात करना, फ्लर्ट करना, पर कहीं ना कहीं आपके साथ ना इनका अट्रैक्शन अलग अलग तरीके का मुझे दिख रहा है। ये आपके साथ ना थोड़ा अलग सा फील करते हैं, आपके साथ थोड़ा एक ऐसा कनेक्शन, स्पिरिचुअली कनेक्टेड टाइप, या फिर आप दोनों में कुछ तो सिमिलैरिटी है, ऐसा ही इनको फील होता है, या फिर इनको ऐसा लगता है कि कुछ तो कनेक्शन है भाई, कुछ तो है कि इतने इतने होने के बाद भी ये आपकी तरफ खींचे चले आते हैं। ऐसा नहीं कि आप बहुत स्मार्ट हो, हो सकते हो, <laughs> ठीक है, पर फिर भी इनके आसपास जो लोग हैं ना, वो हैंडसम स्मार्ट भी हो सकते हैं, पर जो आपके लिए ये फील कर पाते हैं ना, वो औरों के साथ फील नहीं कर पाते हैं, क्योंकि मुझे स्ट्रांगली यहाँ पर soulmate वाली एनर्जी फील हो रही है। कुछ तो आप लोग का पास्ट लाइफ कनेक्शन है यहाँ पर, सोलमेट्स हो सकते हो, एक divine सोल कनेक्शन मुझे यहाँ पर दिख रहा है आप दोनों का, जिस वजह से आप भी ऐसा फील करते हो इनके लिए, एट द सेम टाइम ये भी फील करते हैं, भले ये अभी इग्नोर कर रहे हैं या फिर इतना नहीं शो कर रहे हैं आपको, बट स्टिल मुझे ये चीजें भी दिख रही हैं, ठीक है। एक मन इनका करता है कि चलो बात करो, चलो, इसके साथ अच्छा टाइम स्पेंड करो, एंजॉय करो, फिर दूसरी मन ना ये अपनी एनर्जीज को बैक कर लेते हैं, मतलब बैक स्टेप मुझे दिख रहा है, ठीक है। इनको डर भी लगता है कि यार, क्योंकि ये खुद तो प्ले प्लेफुल वाली एनर्जीज में है, दो जो इंसान जैसा होता है वो दूसरे को भी वैसा ही समझता है ना, तो मुझे ऐसा दिख रहा है इनको भी ऐसे ही लगता है कि यार ये भी सीरियस नहीं है, या फिर ये सीरियस नहीं हो सकता या नहीं हो सकती, ये भी कहीं ना कहीं बस ऐसे ही टाइम पास वाला पसंद करता है या करती है, कुछ ऐसा, बस ये भी एक फ्लर्टिशियस नेचर है, मतलब कुछ इनके मन में ना कुछ नेगेटिव थॉट्स या डाउट्स आपको लेकर हैं, क्योंकि ये इतना अच्छे से तो आपको जानते नहीं है, ठीक है, वो चीजें भी मैं देख रही हूँ। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस इनका zodiac साइन हो सकता है, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, ठीक है। बटरफ्लाई सी दिख रही है यहाँ पर, बटरफ्लाई, तो मुझे ऐसा दिख रहा है ना, आपको देखकर ही इनके पेट में ना बटरफ्लाई सी जाती है, यानी कि गुदगुदी सी होना, अच्छा सा फील करना, एक वो एनर्जी दिख रही है, बहुत अच्छा सा फील करते हैं ये आपके साथ। जब भी आप होते हो ना आसपास, तो इनको एक पॉजिटिविटी आपको देखकर या आपसे बात करके या फील इनको ना बहुत अच्छा सा फील होता है, ठीक है, ऐसा दिख रहा है। इनका मन करता है कि आपके साथ ना थोड़ा टाइम स्पेंड किया जाए या आपको अच्छे से और जाना जाए, मन तो करता है, पर फिर भी थोड़ा प्रैक्टिकल, जैसे मैंने बोला ना आपको, ये थोड़ा प्रैक्टिकल है, इस वजह से ये इतना शो नहीं होने देते हैं, ठीक है। नेगेटिव थॉट्स ज्यादा दिख रहे हैं। मुझे ऐसा भी दिखता है ना, ये इतनी जल्दी कन्फेस तो नहीं करेंगे अपनी फीलिंग्स, थोड़ा टाइम तो लगेगा, ठीक है, तो आप लोगों को ना थोड़ा वेट करना पड़ेगा, क्योंकि ये ना कंफ्यूज सा है, इनकी एनर्जीज में कंफ्यूजन बहुत दिख रहा है कि इनको एग्जैक्टली पता नहीं है कि मैं क्या चाहता हूँ या क्या चाहती हूँ, मेरी फीलिंग्स क्या एग्जैक्टली एग्जैक्टली क्या मैं सच में पसंद करता हूँ उसे या करती हूँ उसे, एग्जैक्टली इनको समझ नहीं आता है, ठीक है। देखो इनको अच्छा फील तो होता है आपके साथ, एक मैग्नेटिक पुल भी फील करते हैं वो, इसीलिए क्योंकि आपकी तरफ एक स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन है इनका, ठीक है, के बना हुआ भी दिख रहा है मुझे यहाँ पर, तो इसी वजह से ये इतना फील करते हैं, पर उतना सीरियस, मतलब इनको पता नहीं है कि सच में क्या मैं इतना फील करता हूं उसके लिए करती हूँ, क्या मेरी फीलिंग्स ट्रू हैं, जेन्युइन है, ओके, या फिर मतलब खाली एक अट्रैक्शन है, एक पैशन है उसकी तरफ, या सिर्फ इतना ही है, या सच में फीलिंग्स हैं, मतलब कंफ्यूज्ड है बेसिकली ये। और आप कैसे हो, आप क्या सच में सीरियस हो या आप किसी के साथ कनेक्शन में रहते हो तो वो सीरियस कनेक्शन होता है? मतलब आपको लेके भी काफी थॉट्स हैं, मतलब जो इतना पॉजिटिव नहीं दिख रहे, कुछ कुछ नेगेटिव थॉट्स भी हैं, ओके। तो वो तो जब ये आपको अच्छे से जानेंगे ना तभी इनके डाउट्स क्लियर होंगे, जब ये आपको अच्छे से जानेंगे ना तभी इन्हें समझ में आएगा कि आप कैसे हो, आपकी फीलिंग्स क्या हैं, ठीक है। अभी मुझे ये काफी प्लेफुल <laughs> एनर्जी में दिख रहे हैं, अभी उतना सीरियसनेस तो नहीं दिख रही है इनकी एनर्जीज में, बट ऐसा नहीं है कि कभी सीरियसनेस नहीं होगा या कभी आपको प्रपोजल नहीं देंगे, ठीक है। गाइस ये जनरल और कलेक्टिव रीडिंग है, जितना पार्ट भी आपसे रेजोनेट, जरूरी नहीं है कि हर चीज आपसे रेजोनेट हो या आप ही की रीडिंग हो ये सारी, ठीक है। जितना पार्ट भी रेजोनेट होता है उसी को रखिएगा। यस, तो मुझे यही कुछ एनर्जीज दिख रही है इनकी, ओके। मुझे यहाँ पर ऐसा दिख रहा है कि आपका बर्थ मंथ या इनका हो सकता है जैन, यहाँ पर अप्रैल दिख रहा है, यहाँ पर दिसंबर दिख रहा है, यहाँ पर जून भी दिख रहा है, यहाँ पर मुझे अगस्त, सितंबर, नवंबर, ठीक है, ये कुछ मंथ्स आपके या इनके हो सकते हैं, ओके। तो यस, मैं इतनी एनर्जी पिक कर पा रही हूँ यहाँ पर। तो रीडिंग पसंद आए लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, कमेंट और शेयर भी कीजिएगा रीडिंग को, ठीक है। Bye, thanks for watching, take care guys.